नमस्कार दोस्तों, Sohna में सोना बनाने का टाइम आ गया और ये टाइम एक ऐसा टाइम है क्योंकि दोबारा नहीं आने वाला, क्योंकि जो चीज़ मैं डिस्कस करने वाला हूँ ये Sohna के अंदर आप इस रेट के अंदर या Gurgaon के अंदर इस प्राइस के अंदर आप प्लॉट ट्राई करके देख लो, क्योंकि इतने आ, कम रेट के और इतनी बेटर लोकेशन के अंदर आपको नहीं मिलेंगे। क्योंकि मैं आज की नहीं बात कर रहा, मैं अगले दो से तीन सालों की आगे बात कर रहा हूँ, क्योंकि जो डेवलपमेंट आगे होने वाली है, क्योंकि कुछ तो प्रॉपर्टी डेवलप हो चुकी है, जहां डेवलप हो गई है वहां ऑलरेडी रेट है वो रिवाइज हो चुके हैं, वहां तो हमें एक मिडिल क्लास के लिए या अंडर वन सी आर के अंदर चीज़ें नहीं मिल पाती, लेकिन सोसाइटियाँ पसंद आती हैं क्योंकि वो डेवलप हो गई हैं, कनेक्टिविटी बढ़ चुकी है। हम चमक धमक की चीज़ों की तरफ थोड़ा ज़्यादा चीज़ों को हम परचेज या आकर्षित होते हैं, लेकिन हम ये नहीं सोचते कि अगर हम कम रेट के ऊपर लेके यहाँ पे डेवलपमेंट होनी तो है ही, हर जगह पे डेवलपमेंट चलेगी Sohna के अंदर, Gurgaon के अंदर, तो वो रेट बूम करेंगे। क्योंकि किसी टाइम के ऊपर ये जो प्रॉपर्टियां आज इतने प्राइस की हो चुकी हैं वो अंडर डेवलपमेंट एरिया के अंदर ही डेवलप की गई थी, यानी उस टाइम के अंदर इन प्रॉपर्टी, चाहे वो आप Gurgaon ले लो, न्यू Gurgaon ले लो, या किसी भी एरिया की आप प्लॉटिंग देख लो या लैंड देख लो, वो अंडर डेवलपमेंट की रेट अलग थे और आज डेवलपमेंट के रेट हैं वो अलग है। जितना ज़्यादा लैंड के ऊपर आप इन्वेस्ट करते हैं होल्ड करने का, उतना ही ज़्यादा आप अप्रिशिएट करते हैं। जी हाँ दोस्तों, मैं बात कर रहा हूँ गोकुलम टाउनशिप की। इसके रिगार्डिंग मैंने एक वीडियो पहले बनाई थी, उसके अंदर मैंने प्रॉपर इस लोकेशन के बारे में कंप्लीट तरीके से गाइड किया था। और जनरल सी बात है कि यहाँ पे जो डेवलपमेंट होनी है वो बहुत गजब की डेवलपमेंट होगी, क्योंकि मेजर जो डेवलपमेंट आपके इसी एरिया के अंदर आ रही है। मैं आपको आज के इस वीडियो के अंदर इस टाउनशिप की एक्चुअल विजिट आपको कराने वाला हूं और आपको कुछ मैं इंटरनल डेवलपमेंट है वो समझाने जा रहा हूं। सबसे पहले हम इंटरनल डेवलपमेंट को समझेंगे, उसके बाद साइट पे चलेंगे तो हम समझ जाएंगे चीज़ों को। आज अगर हम Sohna और Gurgaon की कनेक्टिविटी की बात करें तो सिर्फ एकमात्र रोड है, वो है Gurgaon और Sohna एलिवेटेड कॉरिडोर। और इसके बाद Sohna में जैसे भी एंटर करते हैं तो Sohna के जो रोड हैं वो तीन रोड डिवाइड हो जाते हैं, यानी एक जो गोल्फ कोर्स एक्सटेंशन रोड से जाना है वहां की कनेक्टिविटी, दूसरा जो डीएमआईसी और ऊपर की ऊपर 75 मीटर रोड है उसकी कनेक्टिविटी। तो मैं ये तीनों चीजें आप लोगों के साथ है वो शेयर करने वाला हूं। ये बहुत इंफॉर्मेटिव वीडियो है दोस्तों, इसको एंड तक जरूर देखना क्योंकि आप बहुत कुछ यहाँ पे समझने वाले हैं और जानने वाले हैं। तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको Sohna का की कनेक्टिविटी के बारे में बताऊं तो ये वाला जो रोड है, जो तो आज जिस रोड से जाते हैं दोस्तों वो ये वाला रोड है, दिल आपका Gurgaon Sohna एलिवेटेड कॉरिडोर, जो कि यहीं तक बना हुआ है, उसके आगे नहीं बना हुआ है।
दूसरी कनेक्टिविटी की बात करूं तो ये जो रोड है ये आएगा गोल्फ कोर्स एक्सटेंशन रोड से, यहाँ तक तो है ये पचहत्तर मीटर रोड, आगे ये 60 मीटर रोड हो जाएगा और टी पॉइंट बनता है जाके सीधा सेक्टर सात के। फिर यहाँ से ये पचहत्तर मीटर और सोहना रोड के साथ है, ये यहाँ पे कनेक्टेड हो जाएगा। तीसरी अगर हम कनेक्टिविटी, आप गुड़गांव से आते हैं, यहाँ पे क्लोवर लीफ टाइप का जो आपका डीएमआईसी के लिए बना है, तो डीएमआईसी ऐसे जाता है, ऐसे ऊपर से, तो यहाँ से ऐसे डीएमआईसी है, राइट। लेकिन ये रोड यहाँ से ऐसे जाएगा, ये है 75 मीटर सेक्टर रोड है जो कि ऊपर ही ऊपर जाना है। ये 75 डायरेक्ट सीधा केएमपी के अंदर जाके मिल जाएगा। साथ में ये आपका पलवल रोड के अंदर मिलता है जो कि सोहना रोड के ऊपर आता है। और यहाँ से ये जो रोड है ये है बल्लभगढ़ रोड जो जाता है, तो यहाँ पे ये डीएमआईसी का जो इंटरसेक्शन है वो यहाँ पे बनेगा इस रोड के अंदर। तो आज अगर हम बात करें सेक्टर सात की, क्योंकि सेक्टर सात गोकुलम की जो टाउनशिप है वो सेक्टर सात में आपके पचहत्तर मीटर रोड के ऊपर पड़ती है। अगर मैं बात करूं एक्चुअल लोकेशन की इसकी, तो जो टाउनशिप है टाउनशिप है वो इस पचहत्तर मीटर रोड के ऊपर यहाँ पे लगती है, ऐसे तीन सौ मीटर का फ्रंट है। वो मैं आपको एक्चुअल डेवलपमेंट भी दिखाऊंगा आगे। और ये पूरा है आपका पब्लिक सेक्टर, ठीक है। उसके बाद ये आपका सेक्टर नौ कमर्शियल सेक्टर, सेक्टर आठ पूरा ओपन सेक्टर। आज यहाँ पे आपको बहुत अजीब सा एरिया दिखेगा और आपको चीज़ें नहीं समझ में आई क्योंकि एग्रीकल्चर वहाँ पे जो फसल है वो हो रही है। अभी हम यहाँ से इसके अंदर से ऐसे रेवेन्यू रास्ते से जाते हैं जो इसके अंदर जाके कनेक्ट हो जाते हैं। तो ये है, अभी हम इसको इंटरनल डेवलपमेंट से समझने की कोशिश करते हैं। ये वाला जो रोड है दोस्तों ये है 75 मीटर जो आगे से आना है। उसके बाद ये है आपका सोहना रोड जो कि कनेक्टेड है। उसके बाद ये 60 मीटर रोड यहाँ पे हिट करता है ये वाला, और ये है सोन जो आपका एक्सटेंशन रोड से जो रोड आएगा वो ये वाला है। तो यहाँ पे टी पॉइंट बनता है। उसके बाद हम बात करते हैं इसकी। आज अगर हम गोकुलम की साइड पे जाते हैं तो इस रेवेन्यू रास्ते से जाते हैं, इस गांव के अंदर ही अंदर जाते हैं और तब जाके इस साइड के ऊपर हम यहाँ पे जाके हिट होते हैं। क्योंकि अगर यहाँ पे इनका ऑफिस है जो कमर्शियल है और ये टाउनशिप ऐसे है, इस फेज के अंदर ऐसे बनी हुई है। आप जाओगे साइड के ऊपर तो ये वाला जो 24 मीटर रोड है ये बना हुआ है, ये 24 मीटर रोड इसके बीचों बीच है और यहाँ पे ये बने हुए हैं। उसके बाद ये 60 मीटर रोड से आपकी डायरेक्ट एंट्री है इस प्रोजेक्ट की, क्योंकि यही एक ऐसा प्रोजेक्ट है जो सबसे ज़्यादा फ्रंट इस टाउनशिप के ऊपर लगता है। यानी इसका फ्रंट ऐसे यहाँ से लेके आपका यहाँ तक ये फ्रंट लगता है। तो 24 मीटर रोड इसके साथ बीचों बीच है, आपके पास एक ये कनेक्टिविटी, और ये 24 मीटर वापस ये 60 मीटर रोड में मिल जाता है और इधर से 24 मीटर रोड इस 60 रोड में मिल जाता है जो कि आगे डीएमआईसी पे जा सकता है। आप इधर से भी डीएमआईसी की तरफ जा सकते हो, आप इधर से गुड़गांव जा सकते हो, सोहना जा सकते हो। इतनी फास्ट यहाँ पे की कनेक्टिविटी है। उसके बाद आपके पास ये सेक्टर जो आठ है ये पूरा का पूरा आपका ओपन सेक्टर है, यानी इसके अंदर सिर्फ ग्रीन एरिया होगा, किसी भी प्रकार का कोई रेजिडेंशियल कमर्शियल नहीं आएगा, ये सिर्फ ओपन स्पेस है।
यानी इसके अंदर ही पार्क, गार्डन, स्टेडियम वगैरह ये सब चीज़ें आएंगी। उसके बाद सेक्टर आठ के साथ ही लगता हुआ ये पूरा का पूरा जो सेक्टर है ये आपका कमर्शियल सेक्टर है। यानी अगर कमर्शियल सेक्टर की हम टोटल लैंड देखें तो आपकी जो लैंड आती है वो दो सौ बावन एकड़ का यहाँ पे, यानी ढाई सौ एकड़ की लैंड पार्सल इस सेक्टर के पास आती है। सेक्टर सात के अंदर देखें तो सात चार सौ अट्ठाईस है, जिसके अंदर सिर्फ गवर्नमेंट की डेवलपमेंट होगी वो दो सौ अट्ठावन की होगी, और क्योंकि इसके अंदर गांव का एरिया आ जाता है एक सौ छप्पन एकड़ का। ओपन स्पेस देखें तो सत्तानवे एकड़ का इसमें आता है, जिसमें ग्रीन बेल्ट बाईस एकड़ की है, पचहत्तर पूरा का पूरा आपका ग्रीन एरिया है। उसके अंदर आपकी जो ये टाउनशिप है, इधर ही ये वाली जो लैंड है पाँच एकड़ का हॉस्पिटल की लैंड बनती है। एक बेनिफिट और मिलता है आपको, इस प्रोडक्ट के फ्रंट में ये 50 मीटर की पूरी ग्रीन बेल्टेड यानी ग्रीन एरिया आपको रहेगा। यानी मान लीजिए आपकी सोसाइटी के अंदर ग्रीन एरिया है आ, कम है तो आपको रोड का भी ग्रीन एरिया आपको प्रॉपर मिलता है। उसके बाद अगर हम फ्रंट में देखें, यह यहाँ पे एक बालूदा गांव है, यहाँ पे आप ये वाला जो लैंड पार्सल है और ये वाला है, इसमें है जी दस एकड़ का कॉलेज और ऑडिटोरियम है पाँच एकड़ का और फायर स्टेशन भी आपका ढाई, यानी कॉलेज एजुकेशन बगल में, मेडिकल सुविधाएं बिल्कुल साइड के बगल में, और अगर किसी प्रकार की कोई दिक्कत हो जाती है तो फायर स्टेशन आपके बिल्कुल बगल में है। उसके बाद ये वाला जो और एरिया है ये पब्लिक सेमी पब्लिक, ये फिर से ओपन एरिया है जो मैं बता रहा था अपने अपोजिट साइड, ये सारा पब्लिक एरिया है। यहाँ पे सारी पब्लिक यूटिलिटी सुविधाएं आनी है, यानी Sohna की सबसे ज़्यादा सुविधाएं आपके इसी एरिया के अंदर आएंगी। देख रहे हो public and semi public area, यानी यहाँ पे जितनी भी सुविधाएं हैं वो आप लोगों के लिए यहीं पे आनी है। बाकी सेक्टर वाले भी इसी एरिया के आके अंदर आके ही यूज करेंगे। तो आज इस टाउनशिप के अंदर ये बेनिफिट मिलता है। तो दोस्तों एक बार इस साइट के ऊपर जाके भी हम चीज़ों को समझने की कोशिश करते हैं और चलते हैं साइट के ऊपर और एक्चुअल साइट को भी एक बार देख लेते हैं।
तो दोस्तों हम आ गए हैं साइट के ऊपर और साइट को हम समझने की कोशिश करते हैं अच्छे तरीके से। अभी जिस रोड से हम आए हैं वो एक रेवेन्यू रास्ता है, जो कि अभी Sohna के अंदर जितने भी रास्ते हैं जहाँ पे रोड कनेक्ट हो रहे हैं तो वो सारे के सारे रेवेन्यू रास्ते हैं। सेक्टर रोड अभी Sohna के अंदर बने ही नहीं है। तो अभी हम जी Sohna के किसी भी टाउनशिप के ऊपर किसी भी उसमें जाएंगे तो रेवेन्यू रास्ते से एंट्री होंगी, क्योंकि बेसिकली 60 मीटर और 24 मीटर रोड ये अभी डेवलपमेंट होने बाकी हैं। तो अभी हम जानते हैं इस टाउनशिप के बारे में और समझने की कोशिश करते हैं कि इसका एक्चुअल में बेनिफिट कैसे होना है। तो दोस्तों ये टाउनशिप है, ये तकरीबन साढ़े दस एकड़ के अंदर की ये टाउनशिप है और इसके अंदर जो प्लॉट साइज़ है वो 133 है, 161 है और 174 है और 179 है। तो इसमें जो सीवरेज का काम हो गया है, लाइट का काम हो चुका है। अब ये जो रोड है और जिस रोड के ऊपर अभी मैं खड़ा हूँ ये 24 मीटर रोड है, यानी इस सोसाइटी को बीचों बीच। इधर भी आपके प्लॉट आ जाते हैं 24 मीटर से और इधर भी ये आपके प्लॉट आ जाते हैं। इधर डेवलपर कह रहा है कि ये इसके साथ साथ में बिल्ड फ्लोर लॉन्च करेंगे। जहाँ पे आप पेड़ वगैरह देख रहे हैं, इस रोड से अभी हम आए हैं, ये है रेवेन्यू रास्ता। और सामने जहाँ पे सेल्स ऑफिस बना हुआ है, यहाँ पे इनका कमर्शियल बनना है। और यहाँ से ये 24 मीटर की जो एंट्री है ये 75 मीटर रोड के ऊपर बढ़ेगी। आप जितना भी ये ओपन एरिया देख रहे हैं फ्रंट में, ये सारा का सारा 75 मीटर रोड का एरिया आता है, जो कनेक्ट हो जाएगा Sohna के ऊपर ही ऊपर आगे के एम पी एक्सप्रेस के अंदर। तो यहाँ पे ये इस टाउनशिप का, Sohna की जितने भी टाउनशिप है, सबसे बड़ा जो फ्रंट सबसे बड़े रोड के साथ इसी टाउनशिप का होता है। यानी आगे भी एक गेट है जो आप देख रहे हैं, वो 9 मीटर की कनेक्टिविटी डायरेक्ट इससे आएगी। और ये 24 मीटर रोड है, इस 24 मीटर रोड के साथ भी इस टाउनशिप के जो इंटरनल जो 9 मीटर के रोड है वो कनेक्टेड है। आगे भी हर कनेक्टिविटी के साथ, यानी जो 9 मीटर की रोड हिट करते हैं, हर उसके साथ गेट बने हुए हैं। तो यानी जो ये फ्रंट देख रहे हैं, सीवरेज का काम हो चुका है, ये पानी की पाइपलाइन का काम है, मोस्टली फिनिश हो गया है, बट ये एरिया अभी बचा हुआ है। पानी के कनेक्शन है वो कंप्लीट हो चुके हैं। अगर आप देखोगे तो ज़्यादातर प्लॉटों में आपको पाइप है वो दिख जाएंगे। तो सीवरेज का काम हो गया है, पानी का हो गया है, जून जुलाई के अंदर ये आपको पोजीशन है वो दे देंगे। ये आपका सीवरेज ट्रीटमेंट प्लांट हो गया और यहाँ से पानी आपकी सोसाइटी के अंदर है वो सप्लाई होगी। तो दोस्तों यहाँ से अगर हम बाहर की कनेक्टिविटी देखें तो जो ये अभी खाली लैंड देख रहे हैं और उसके आगे जो खेती देख रहे हैं जिसके अंदर गेहूँ सरसों वगैरह हो रखी है, ये एरिया पब्लिक एरिया आता है जहाँ पे कॉलेज वगैरह ये सब चीज़ें पास हैं। और अगर हम थोड़ी सी आगे देखें, सेक्टर 8 है हमारे अपोजिट साइड पड़ेगा, तो वहाँ पे सारा का सारा ओपन एरिया होना है जिसमें गार्डन स्पेस, पार्क ये सब आएंगे। उसके आगे आपका आएगा सारा IT sector. Delhi Mumbai corridor इससे तकरीबन 800-900 मीटर आपको आगे पड़ेगा DMIC। यहाँ से मैं देख पा रहा हूँ, लेकिन हो सकता है वीडियो में ना दिखे आपको। तो वाइट कलर का मुझे यहाँ से नज़र आ रहा है फ्लाईओवर आपका DMIC का। और अगर मैं आगे देखूँ तो वहाँ पे व्हीकल्स जाते हुए नज़र आ रहे हैं, जिसमें आप बल्लभगढ़, पलवल उस रास्ते से जा सकते हैं। यानी आगे जो ये रास्ता है ये पलवल और बल्लभगढ़ रास्ते में जाके कनेक्ट हो जाएगा। यानी अभी यहाँ पे आप देखोगे तो कुछ ऐसी डेवलपमेंट आपको नहीं नज़र आएगी, लेकिन ये बहुत ज़्यादा डेवलपमेंट आने वाले टाइम में इस एरिया में होनी है। इसी सोसाइटी के बैक साइड में देखें, इस 24 मीटर रोड के पीछे जाके, तो यहाँ पे 5 एकड़ का जो हॉस्पिटल लैंड है वो भी प्रपोज्ड है।
तो इसके फ्रंट में आपका कॉलेज लैंड है और इसके बैक साइड में देखोगे तो आपकी हॉस्पिटल की लैंड है और अरावली की शाखाएं आपको नज़र आ रही होंगी। तो कंप्लीट अरावली की शाखाएं हैं। एक अच्छी टाउनशिप यहाँ पे आती है। सिक्सटी फोर्टी का यहाँ पेमेंट प्लान है, पैंसठ हज़ार रुपये का रेट है यहाँ पे, plus E D C I D C. Limited plot available है, मोस्टली सोल्ड आउट हो गई हैं। कुछ प्लॉट डेवलपर ने होल्ड कर दिए क्योंकि यहाँ पे आएंगे बिल्डर फ्लोर, क्योंकि बिल्डर फ्लोर की यहाँ पे डिमांड है वो बढ़ती जा रही है। तो यहाँ पे अभी आने के लिए रास्ता सिर्फ वही रेवेन्यू रास्ता, और अगर आप वो हाई राइज देख रहे हैं वो एम वी एन की सोसाइटी है, एकम के प्लॉट हैं, फिर जे एम एस के, जस्ट हम इनके बैक साइड में हैं। यानी जो दमदमा लेक से आप उस रोड पे जाते हैं वो आपकी आ, वही रेवेन्यू रास्ता, बस उसके पीछे हम हैं। यानी ज़्यादा कोई डिस्टेंस नहीं है यहाँ से, बट हम थोड़ा सा शहर से होते हुए इस टाउनशिप के अंदर आए हैं। तो फ्यूचर में इसकी कनेक्टिविटी ये नहीं होगी। ये आप जैसे ही Sohna के अंदर एंट्री करेंगे डी एम आई सी के बगल से ये रोड डायरेक्ट पचहत्तर मीटर रोड है और यहाँ पे आप आके एंटर हो जाएंगे, आपको शहर के अंदर जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। जून जुलाई के अंदर काम होगा दोस्तों। फुल चेक डील आप कर सकते हैं और S B I bank, H D F C bank, किसी से भी आप लोन ले सकते हैं। प्लॉट के ऊपर सेवेंटी सेवेंटी फाइव परसेंट का लोन है वो होता है। तो दोस्तों ज़्यादा लिमिटेड चीज़ें नहीं हैं, आप ट्राई कर सकते हैं, समझ सकते हैं और इसको जल्दी से जल्दी क्लोज कर सकते हैं क्योंकि 133 गज़ के प्लॉट इसमें सब सोल्ड आउट हो चुके हैं। तो दोस्तों आप ट्राई कर सकते हैं।
ये सारी चीज़ें समझ गई। अब बात करते हैं प्राइस को लेके। दोस्तों प्राइस और प्रॉपर्टी की डिटेल आ, समझते हैं कि टोटल साढ़े दस एकड़ का लैंड पार्सल है, 133 गज, 161, 174 और आपका 179 स्क्वायर यार्ड के फ्लोर प्लॉट है यहाँ पे। डेवलपर यहाँ पे कुछ फ्लोर है वो भी बनाने वाला है और कुछ प्लॉट होल्ड किए हुए हैं, उनके ऊपर भी ये फ्लोर लेके आ रहे हैं। तो यानी जैसे ही फ्लोर आएंगे यहाँ पे, यहाँ हैबिटेशन बढ़ेगी और डिमांड बढ़ेगी और प्लॉट की भी डिमांड बढ़नी है, क्योंकि जहाँ बिल्डअप फ्लोर होते हैं और प्लॉट भी हैं तो उस सोसाइटी का हमेशा भाव बढ़ता है। आप इसका एग्जाम्पल सेंट्रल पार्क से कर सकते हैं, क्योंकि सेंट्रल पार्क ही एक ऐसी टाउनशिप है जहाँ पे आपको बिल्डअप फ्लोर देखने को मिलते हैं। बाकी दीनदयाल के अंदर आपको सिर्फ प्लॉट ही देखते हैं, फिर वो होता है कि ये बनाएगा वो बनाएगा, उसके बाद से वो चीज़ें हैं डिले हो जाती हैं। तो अगर यहाँ पे आज हम देखें साढ़े दस एकड़ की टाउनशिप के अंदर कुछ फ्लोर है, बीच में चौबीस मीटर रोड है, तो यानी ये थ्री साइड ओपन टाउनशिप है, चौबीस मीटर रोड से भी, सेवेंटी फाइव मीटर रोड से भी और रेवेन्यू रास्ते से भी। आसपास पूरा ओपन एरिया है, इन्वायरमेंट वाली ये टाउनशिप बन के आएगी, उभर के आएगी, क्योंकि यहाँ की जो कनेक्टिविटी है वो बहुत अच्छी है। तो दोस्तों आज यहाँ पे रेट पैंसठ हज़ार रुपये का रेट आता है, प्लस गवर्नमेंट चार्जेज का होता है। जल्द ही डेवलपर यहाँ पे पचहत्तर हज़ार रुपये का रेट है वो करने वाला है। आप फुल चेक डील ले सकते हैं, आप हंड्रेड परसेंट चेक पे ले सकते हैं, bank, S B I, D, D, आप H D F C, I C I C, किसी से भी लोन ले सकते हैं।
जून जुलाई में इस प्रोडक्ट की पोजीशन हो जाएगी। और दोस्तों इसके अंदर एक बेनिफिट ये भी मिल जाता है आपको कि आज वहाँ पे जो रेट है पूरे Sohna के अंदर सबसे बेटर रेट और न्यू डेवलपमेंट टाउनशिप और इतना बड़ा फ्रंट और इतनी अच्छी कनेक्टिविटी की टाउनशिप के अंदर अगर रेट कंपैरिजन करोगे तो ये बेटर रेट है। तो दोस्तों लिमिटेड प्लॉट बचे हैं, ज़्यादा प्लॉट अवेलेबल नहीं है। 133 मोस्टली इसमें सोल्ड आउट है। और अगर आप और ज़्यादा गहराई से इसको समझना चाहते हैं तो मिल सकते हैं, कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। दोस्तों वीडियो पसंद आई तो लाइक और शेयर जरूर करें। Thank you दोस्तों।